हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित के महत्वपूर्ण दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम में आज जो प्रश्न करवाएंगे आपके एग्जाम में यही प्रश्न सेम टू सेम आएंगे। फ्रेंड्स, आज हम त्रिकोणमिति के उन सभी सवालों को हल करेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज छपेगा। फ्रेंड्स, आपसे सिर्फ इतना निवेदन करते हैं कि इस वीडियो को आप अंत तक देखें, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में आपसे एक नंबर भी गलती न हो। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने यह पहला सवाल है, यदि tan theta बराबर ए अपान बी तो सिद्ध कीजिए कि B sec theta upon A cosec theta बराबर एक। देखिए फ्रेंड्स, आप बोर्ड की कॉपी पे मैथ का सवाल किस प्रकार से लगाएंगे, आपको स्टेप बाय स्टेप जैसे बताते हैं, यदि इसी प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में कॉपी को लिखते हैं तो आपसे गणित में एक नंबर भी नहीं कटेगा और आपको एग्जामिनर सत्तर में पूरा सत्तर नंबर देखे देगा। ठीक है, चलिए आपको बताते हैं कि बोर्ड के एग्जाम में आपको कॉपी लिखना कैसे है और सवाल को हल करके भी सिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जब इस प्रकार से आपको प्रश्न पत्र पर सवाल मिलेगा तो आपको कैसे लिखना है, यहाँ पे लिखिएगा लेफ्ट हैंड साइड। ठीक है, सवाल को लिखने के बाद लिखिएगा लेफ्ट हैंड साइड, यानी कि आपको इस पक्ष को पहले लिख लीजिएगा, यानी कि B sec theta upon A cosec theta. ठीक है, आपको इसको हल करके एक लाना है। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, यहाँ पे लिखिएगा, देखिए इस तरह बराबर का चिन्ह दे दीजिएगा, यहाँ पे लिखिएगा बी। अब सेक थीटा को आप क्या लिख सकते हैं, वन अपान कास लिख सकते हैं अपान, इसी तरह ए गुणे कोसेक को क्या लिख सकते हैं, ए अपान साइन थीटा। ठीक, अब देखिए फ्रेंड्स क्या आपको करना है, यहाँ पे लिखिएगा बी अपान ए। अब देखिए एक बटा के कास है और एक बटा के वन अपान साइन है, तो इसको पलटेंगे तो ये साइन ऊपर चला जाएगा। जब साइन ऊपर चला जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, sine theta upon cos theta होगा। ठीक है, इतना होगा ना, पलट जाएगा, ये पलट जाएगा। ठीक है, अब देखिए आपको क्या करना है, इस प्रकार से बराबर का चिन्ह हमेशा देते रहेंगे, बी अपान ए गुणे sine theta, theta upon cos theta क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा, आपको पता होगा। और जब इसको लिखिएगा आप ना, तो फ्रेंड्स क्या कीजिएगा कि इस तरह कोष्टक में ब्लैक पेन से चुकी में लिख दीजिएगा कि sine theta upon cos theta बराबर टेन थीटा होता है। ठीक है, इस तरह आप कोष्टक में लिख दीजिएगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स आपको दिखाते हैं, यहाँ पे बी अपान ए है तो बी अपान ए रहने गुणा का चिन्ह दे दीजिए। अब देखिए टेन थीटा का मान यहाँ पे दिया है आपका ना, टेन थीटा का मान कितना दिया, ए अपान बी, तो जहाँ टेन थीटा लिखा है वहाँ पे ए अपान बी लिख देंगे। तो देखिए अब यहाँ पे चलिए, जहाँ पे आया है टेन थीटा का जब क्या लिखेंगे आप, ए अपान बी।
ठीक, देखिए ए से एक कट जाएगा और बी से बी कटेगा और बराबर आ जाएगा आपका एक। ठीक, जैसे ही एक आएगा तो यहाँ पर लास्ट में लिखिएगा आप left hand side, black pen से लिख दीजिएगा लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। और यही फ्रेंड्स क्या होगा, इस तरह आप इसको ब्लैक पेन से या किसी और पेन से घेर दीजिएगा। देखिए अब क्या करना था कि B sec theta upon A cosec theta बराबर एक लाना था और यहाँ पे आप इसको हल करके कितना ले आ दिए, एक ला दिए, तो लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड लिख देंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से सवाल को आप सिंपल तरीका से जैसे बता रहे हैं, यदि इसी तरह आप कॉपी बोर्ड के एग्जाम में लिखते हैं तो आपसे एक नंबर भी एग्जामिनर नहीं काटेगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है कि टेन थीटा बराबर चौबीस बटा के सात, तो सिद्ध कीजिए कि sine theta minus cos theta upon sine theta plus cos theta बराबर सत्रह बटा के इकतीस आपको सिद्ध करना है। देखिए इस सवाल को कैसे सिद्ध करेंगे यहीं से बताते हैं। यहाँ पे लिखिएगा लेफ्ट हैंड साइड बराबर, यानी इस वाले पक्ष को लेफ्ट हैंड साइड बोलते हैं, इधर वाले पक्ष को राइट हैंड साइड बोलते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड लिखने के बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, सवाल को पहले लिखिएगा। देखिए यहाँ पे sine theta minus cos theta upon कितना लिखा है, sine theta plus cos theta लिख लेंगे इतना। अब देखिए फ्रेंड्स अगले स्टेप में क्या करना है कि यहाँ पर टेन दिया है ना, अभी टेन बराबर बता बताएं आपको साइन थीटा बटा कास थीटा होता है, तो यहाँ पे उसी को बनाना है आपको कि sine theta upon cos theta. तो यहाँ से आप क्या करेंगे कि कास को कॉमन ले लीजिए। देखिए ऊपर अंश से कास कॉमन लेंगे, यहाँ क्या बच हो जाएगा sine theta upon cos theta हो जाएगा, माइनस यहाँ से कास कॉमन ले लीजिए तो बचेगा आपका एक बच जाएगा, कोष्टक बंद कर लीजिए, अपान कर लीजिए। ठीक, अब इसी तरह नीचे भी अब कास कॉमन ले लीजिए, यहाँ पे क्या हो जाएगा साइन थीटा अपान क्या हो जाएगा आपका कास थीटा प्लस वन। देखिए कास थीटा कास थीटा आपका कट जाएगा। ठीक है, अब देखिए अगला स्टेप में क्या करेंगे, sine theta upon cos theta को क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा अभी बताएं आपको ऊपर, और माइनस एक अपान इसको भी क्या लिख सकते हैं टेन थीटा प्लस एक। ठीक, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे ऐसे करके मान रख लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए टेन थीटा को क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे देखिए टेन थीटा बराबर चौबीस बटा के सात है, तो यहाँ पे लिखिएगा आप देखिए चौबीस बटा के सात, यानी टेन थीटा की जगह क्या लिखें चौबीस बटा के सात माइनस एक अपान टेन थीटा की जब क्या लिखना है चौबीस बटा के सात प्लस एक कर लीजिएगा। फिर इसके बाद क्या कीजिएगा, देखिए यहाँ से लिख सकते हैं आप हैं, चलिए लिखते हैं, यहाँ पे देखिए लिखेंगे चौबीस माइनस, जैसे भिन्न का जोड़ घटाना हल करते हैं, हल कीजिएगा, सात के एक में गुणा करेंगे सात अपान यहाँ सात हो जाएगा और पूरा के बटा क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे चौबीस प्लस सात का एक में करेंगे सात हो जाएगा, बटा के कितना हो जाएगा सात। ठीक, अब देखिए चौबीस में सात घटा दीजिए, देखिए चौबीस में से सात घटाएंगे तो आपको बचेगा सत्रह और सत्रह बटा के सात हो जाएगा, इसके बटा के चौबीस में सात जोड़ दीजिए कितना होगा, सात चार ग्यारह यानी इकतीस हो जाएगा और पूरा का बटा क्या हो जाएगा सात, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप पहले सवाल पूरा देखिए। अब यहाँ पे बराबर का चिन्ह देखिए, बराबर का चिन्ह जो दे रहे हैं फ्रेंड्स आप ब्लैक पेन से दीजिएगा, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। यहाँ से सत्रह बटा के क्या लिखेंगे सात और गुणा, इसको देखिए जब नीचे हर में आपका बटा में रहता है तो पलट देते हैं, तो ये कितना हो जाएगा सात बटा के इकतीस हो जाएगा। यहाँ सात से सात कट जाएगा और यहाँ पे लिखेंगे कितना सत्रह बटा के इकतीस। देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा यहाँ पे जगह कम है, ठीक है, इसलिए हम ऐसे लिखे हैं। आपके बोर्ड की कॉपी में बहुत ज़्यादा जगह रहेगा तो आप इसके नीचे लिखते चले जाइएगा, ठीक है, और साफ सुथरा लिखिए, काट पीट ज़्यादा मत कीजिएगा आप। देखिए आपको लाना कितना था, पहले सवाल दिखा देते हैं, जगह कम होने की वजह से हम ऐसे लगाए हैं फ्रेंड्स, लेकिन जैसे पहला सवाल पता है आपको उसी तरह नीचे लिखते चले जाना है, ठीक है। आपको इसको हल करके सत्रह बटा के इकतीस लाना था, यहाँ पे देखिए आपको सत्रह बटा के इकतीस ला दिए हैं। तो लास्ट में यहाँ पे ब्लैक पेन या किसी पेन से आप लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड लिख दीजिएगा और इस तरह घेर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए आपको क्या हो जाएगा, एकदम साफ सुथरा इसी प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में लगाना है और जो सवाल लगवा रहे हैं यही सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में छपेगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है त्रिकोणमिति से कि कास 45 अंश अपान सेक 30 अंश प्लस कोसेक 30 अंश बराबर क्वेश्चन मार्क, यानी इसका आपको मान ज्ञात करना। इस प्रकार से सवाल देके आपको सीधे कह देता है कि इसका मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स इसका मान आप कैसे ज्ञात करेंगे। अब यहाँ पे देखिए आपको करना क्या है कि यहाँ कास 45 अंश का मान कितना होता है पता होना चाहिए। तो कास 45 अंश का मान होता है एक बटा के करड़ी में दो, इसके बटा में, ठीक है। अब देखिए सेक तीस अंश का मान कितना होता है, तो आपको याद होना चाहिए कि सेक तीस अंश का मान कितना होता है, दो बटा के करड़ी में तीन होता है प्लस अब कोसेक तीस अंश का मान पता होना चाहिए तो कितना होता है आपका दो होता है। अब इसी को आपको हल करना है, देखिए अब हल करते हैं। देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक बटा के करड़ी में दो होगा और पूरा बटा के देखिए ये कितना दो प्लस दो करड़ी में कितना हो जाएगा, दो करड़ी में तीन होगा और पूरा के बटा में करड़ी तीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसको यहाँ से लिखते हैं, जब बटा के बटा देखिए पूरा बटा इसके बटा में ये पूरा आया है, ठीक है। तो जब बटा के बटा आता है तो बताया ना आपको क्या करना है, आपको पलट देना भिन्न को। तो इस तरह पलटेगा तो ये पूरा कड़ी तीन ऊपर चला जाएगा और ये कहाँ पे आ जाएगा दो <clears throat> plus दो कड़ी में तीन हो जाएगा, ठीक। अब देखिए क्या करना है आपको, यहाँ से करना है कि एक कड़ी तीन में करेंगे तो कड़ी तीन हो जाएगा, इसके बटा में कितना होगा फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे करड़ी दो हो जाएगा, कोष्ट में कितना होगा दो प्लस दो करड़ी में तीन होगा, इतना भी आंसर छोड़ देंगे फ्रेंड्स तो आपका राइट आंसर होगा। लेकिन देखिए अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे कड़ी तीन है तो कड़ी तीन रहने दीजिए। यहाँ पे देखिए दोनों में दो कामन है तो दो कामन लीजिए तो दो करड़ी में दो हो जाएगा। यहाँ पे क्या बचेगा, एक प्लस यहाँ पे कितना बचेगा, करड़ी तीन बचेगा। और इतना ही पे आंसर आप छोड़ दीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे देख लीजिए सवाल, यहीं पे इतना ही आंसर आप बोर्ड के एग्जाम में छोड़ दीजिएगा, ठीक है। और यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर होगा। तो इस प्रकार से सवाल को लगाना है, ठीक है। देखिए जैसे आपको पता है उस तरह रख के आप साफ सुथरा लगाइएगा बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। तो पूरा का पूरा नंबर आपको मिलेगा। चलिए अगले सवाल को हल करते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि यदि टेन ए बराबर काट बी तो सिद्ध कीजिए कि ए प्लस बी बराबर नब्बे। जितने भी प्रश्न करा रहे हैं फ्रेंड्स वीवीआई प्रश्न है, आप बोर्ड के एग्जाम में जरूर इस सवाल को एक दो बार हल करके जाइएगा। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आपको जैसा लगाना है आपको सिद्ध करना है कि ए प्लस बी बराबर नब्बे अंश। यहाँ पे पहले लिख लीजिएगा टेन कितना दिया है, टेन ए बराबर कितना है आपका कॉट बी, ठीक है। अब देखिए इस सवाल को लगाएंगे कैसे, तो यहाँ पे लिखेंगे टेन ए, अब काट बी के जगह क्या लिख सकते हैं, तो हम काट बी की जगह लिख सकते हैं टेन नब्बे माइनस बी, ठीक है। जब इतना लिखेंगे तो आप बगल में इस तरह ब्लैक पेन से, ठीक है, इस तरह ब्लैक पेन बनाइए, ब्लैक पेन से चूकी लिखिएगा। और चूकी लिखने के बाद देखिए आपको क्या लिखना है कि टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर, ठीक है, इस तरह ब्लैक पेन से नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या लिख सकते हैं, काट थीटा, ठीक है। इस तरह आप बना लीजिएगा कोष्टक में, ठीक है। जिस सूत्र का जिस सूत्र का प्रयोग कीजिएगा उस सूत्र को यहाँ पे आप दर्शा दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए क्या करना है, जब टेन ए बराबर टेन नब्बे माइनस बी है तो देखिए टेन से टेन हट जाता है, यानी कि इस तरह आप काट भी सकते हो, इसे काटा नहीं जाता, सिर्फ टेन टेन जब दोनों पक्षों में रहता है तो इसको हटा देंगे। यहाँ पे लिखेंगे ए नब्बे माइनस बी। अब देखिए हमको ए प्लस बी बराबर नब्बे लाना है तो बी को पक्षांतर कर लेंगे इस साइड। तो देखिए देखिए यहाँ पे बराबर इस तरह दीजिएगा, यहाँ पे ए लिखिएगा, बी को इधर करेंगे तो प्लस क्या हो जाएगा, माइनस है तो इधर आके प्लस हो जाएगा, बराबर नब्बे अंश। और यही सिद्ध करना था, ए प्लस बी बराबर कितना हो गया नब्बे। यहाँ पे लिख लीजिए लास्ट में लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। जब भी सिद्ध करने वाला सवाल होगा फ्रेंड्स तो इसको ब्लैक पेन से लास्ट में जरूर लिख दीजिएगा, जिससे देखने में बहुत ज़्यादा आकर्षण आकर्षित आपका कॉपी लगेगा, ठीक है, ठीक है। तो आपके बोर्ड के एग्जामिनर जो कॉपी चेक करेगा खुश होकर पूरा नंबर देगा, एक भी नंबर आपके बोर्ड के एग्जाम में नहीं कटेगा। जैसे आज आपको बता रहे हैं कॉपी लिखना, मैथ का इस तरह आप हल करते हैं तो एक नंबर नहीं कटेगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है पांचवा नंबर का, यदि सेक फोर ए लिखा है, कितना लिखा है फोर ए बराबर कोसेक ए माइनस बीस अंश, जहां फोर ए क्या है न्यून कोण है, तो ए का मान यहाँ से ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, पहले यहाँ पे लिख लीजिएगा हल, ठीक। हल लिखने के बाद अब जो सवाल रहेगा उसको उतारिएगा अपने कॉपी पे, लिखिएगा सेक फोर ए बराबर क्या दिया है, कोसेक ए माइनस बीस अंश, ठीक है। अब देखिए क्या करना है, यहाँ पे सेक ए दिया है, इधर कोसेक ए दिया है, ठीक है। इस चीज़ को देख देखिएगा तो देखिए अब क्या लिख सकते हैं आप, कोसेक ए को चेंज कीजिए तो यहाँ पे लिखिए सेक ए को चेंज कीजिए तो यहाँ पे लिखिएगा कोसेक, कोसेक नब्बे माइनस फोर ए, यानी कि आपको फार्मूला पता होगा कि कोसेक नब्बे माइनस थीटा बराबर सेक थीटा होता है, ठीक है। तो सेक थीटा की जगह क्या है, फोर ए है, तो यहाँ पे फोर ए रहेगा बराबर कोसेक ए माइनस बीस अंश, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है कि आप जिस तरह अभी फार्मूला बना बताए हैं आपको लिखने के लिए, उस तरह आप बगल में कोष्टक में या यहाँ पे चलिए लिख के बता देते हैं। ब्लैक पेन से लिखिएगा थोड़ा सा अच्छा लगेगा। चलिए यहीं पे ब्लैक पेन से इस तरह आप लिख लीजिएगा, चूँकि कोसेक नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, सेक थीटा होता है, सेक थीटा होता है। इस तरह आप ब्लैक पेन से इसके नीचे लिख दीजिएगा या बगल में जहाँ पे जगह होगा आप लिख सकते हैं इस तरह, ठीक है, जिससे वो आपका एग्जामिनर जो होगा कॉपी देखेगा तो आकर्षित बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। ब्लैक पेन से इस सबको लिखेंगे तो देखिए आपको क्या करना है कि अब यहाँ पे इतना हो गया तो यहाँ पे लिख दीजिए नीचे एकला कि कोसेक नब्बे माइनस फोर ए, अब क्या इधर कोसेक ए माइनस बीस अंश, ठीक। इतना लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स अब क्या करना है आपको, देखिए कोसेक जब इधर आ जाए कोसेक इधर आ जाती है, इससे कट जाता है, काटा नहीं जाता बस सिर्फ हटा दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पे लिखिएगा आप अगला स्टेप में कि नब्बे माइनस फोर ए बराबर क्या हो जाएगा, ए माइनस बीस अंश। अब हम क्या करते हैं कि देखिए अंक जो है एक साइड ला के, देखिए अंश जो है एक साइड, देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा नब्बे, ये माइनस इधर से प्लस आके इधर बीस अंश हो जाएगा, ये इधर ए है तो इधर आके प्लस क्या हो जाएगा फोर ए हो जाएगा। अब इसको जोड़ लीजिए तो कितना हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ पे बराबर का चिन्ह दीजिएगा, यहाँ पे नौ ग्यारह, एक सौ दस अंश हो जाएगा, चार एक कितना हो जाएगा पाँच ए होगा। अब पाँच को पक्षांतर कीजिएगा तो एक सौ दस बटा के इधर क्या हो जाएगा पाँच, और यहाँ बराबर का चिन्ह दीजिएगा, ठीक है, बराबर ए हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए आप, यहाँ पर कटेगा, देखिए पाँच के हम पाँच, पाँच दुना के दस और पाँच दुना के दस बाईस हो जाएगा। और ए बरा कितना लिखेंगे बाईस आ रहा है ना, तो यहाँ पे लिखिएगा बाईस। छोड़िए काट पीट बस मत कीजिएगा फ्रेंड्स, देखिए हमसे थोड़ा सा हो गया मिस्टेक, यहाँ पर काट पीट एग्जाम में मत कीजिएगा, बस यही ध्यान दीजिएगा। और लास्ट में जब आंसर लिखिएगा आप ना, तो उसको आप क्या कीजिएगा कि ब्लैक पेन से ही आंसर लिखिएगा, जिससे एग्जामिनर ध्यान दे उस चीज़ पर। तो ये बराबर कितना हो जाएगा आपका बाईस अंश हो जाएगा। तो इस सवाल को आप इस प्रकार से लगाइएगा और यहाँ पे बराबर का चिन्ह भी दीजिएगा। जो बराबर का चिन्ह दे रहे हैं फ्रेंड्स, इस तरह आप बराबर का चिन्ह देते रहिएगा, जिससे देखने पर काफ़ी आकर्षित लगता है। और यहाँ पे इस बराबर के चिन्ह को ब्लैक पेन से ही दीजिएगा तो और अच्छा लगता है, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं।
आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि साइन अड़तालीस अंश अपान कास बयालीस अंश प्लस कास अड़तालीस अंश अपान साइन बयालीस अंश बराबर दो सिद्ध कीजिए, यानी कि आपको इसको हल करके दो लाना है। देखिए सिद्ध करने वाला सवाल जब भी रहेगा तो यहाँ पे लिखिएगा लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है, जो सवाल रहेगा लेफ्ट हैंड साइड लिखने के बाद आप सवाल को उतार लीजिएगा। देखिए यहाँ पे लिखा है साइन अड़तालीस अंश बटा के कास बयालीस अंश प्लस कास अड़तालीस अंश बटा के साइन बयालीस अंश, ठीक है, यानी कि आपको सिद्ध करना। अब देखिए इसको कैसे हल करें, यहाँ बराबर का चिन्ह दीजिएगा, साइन अड़तालीस अपन कास बयालीस। जब इस प्रकार से सवाल दे तो पहले इसके अंश और हर के मान को जोड़िए, देखिएगा आठ दो दस, चार दो छः और चार चार आठ एक नौ नौ, यानी कि अड़तालीस बयालीस जोड़ेंगे तो नब्बे होगा। इन दोनों में से किसी एक को आप चेंज कर लीजिएगा। देखिए आप चेंज कैसे करेंगे, आपको सभी फार्मूला याद होगा, नहीं याद होगा तो हम त्रिकोणमिति से संबंधित फार्मूला किस प्रकार से याद करना है ट्रिक बताएं, उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा सभी वीडियो। यहाँ से लिखिएगा नब्बे माइनस बयालीस अंश, बयालीस अंश, ठीक है। अब देखिए नब्बे में से बयालीस घटाएंगे तो अड़तालीस आ जाएगा आपका, ठीक है। अंश और हर इन दोनों में से किसी एक को ही चेंज करना है। नब्बे में से बयालीस घटाएंगे तो अड़तालीस आ जाएगा, तो इसके मान में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होगा। और नीचे लिखा है कास बयालीस अंश, तो बयालीस अंश लिख लीजिएगा, प्लस इसी प्रकार से यहाँ भी चेंज कर लीजिए। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, कास अड़तालीस अंश है तो यहाँ पे लिखिएगा नब्बे माइनस बयालीस अंश, नब्बे में से बयालीस अंश घटाएंगे तो अड़तालीस आ जाएगा आपका, मान में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होगा। अब यहाँ से साइन बयालीस है तो साइन बयालीस लिख लीजिए। आपको बस ध्यान देना है कि इन दोनों में से किसी एक को ही चेंज करना है, चाहे अंश में इसको चेंज कीजिए चाहे इसको चेंज कीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स अगला स्टेप में क्या करना है कि यहाँ पे इस तरह कोष्टक ब्लैक पेन से बनाइएगा, यहाँ पे चूकी लिखिएगा, चूकी लिखने के बाद लिखिएगा साइन नब्बे माइनस थीटा रहेगा तो उसको क्या लिख सकते हैं, कास थीटा। और यदि चूंकि कास नब्बे माइनस थीटा रहेगा तो उसको क्या लिख सकते हैं आप हैं, साइन थीटा, ठीक। इस तरह फार्मूला को दिखा दीजिएगा कि हम इसको क्या लिख सकते हैं। इतना करने के बाद अगला स्टेप में देखिए साइन नब्बे माइनस थीटा, थीटा की जगह बयालीस है तो साइन नब्बे माइनस थीटा को क्या लिख सकते हैं, कास थीटा। तो देखिए यहाँ पे लिखिए कास और थीटा की जगह बयालीस है तो बयालीस लिख लीजिए अपान, ठीक, और नीचे कास बयालीस है तो कास बयालीस रहने दीजिए, अंश में अंश में प्लस इसी तरह इसको चेंज करिए कास नब्बे माइनस थीटा यानी क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा, और थीटा की जगह बयालीस है तो बयालीस लिख लीजिए, अपान नीचे साइन है तो साइन लिख लीजिए बयालीस अंश, ठीक है। इतना लिखने के बाद देखिए आप फ्रेंड्स क्या करना, अगला स्टेप, जब अंश और हर में मान बराबर करती ये इससे कट जाएगा, ठीक है, और ये इससे कटेगा, तो जब कट जाएगा तो यहाँ पे बचेगा एक प्लस ये इससे कट गया तो बचेगा यहाँ पे एक, अब एक और एक को जोड़ेंगे तो हो जाएगा आपका दो, ठीक है। अब सवाल को देखिए, आप सवाल क्या दिया था एक बार सवाल देख लीजिए तभी सवाल समझ में आएगा। इसको दोनों को हल करके आपको दो लाना था, यहाँ पे आपने हल किया है तो कितना आया है आपका दो आ गया है। जैसे ही लास्ट में दो आएगा तो आपको अगला स्टेप में क्या करना है, लिखना है लेफ्ट हैंड साइड बराबर right hand side, black pen से लिखिएगा इसको, और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स जैसे आपको बताए हैं इसी प्रकार से आपको साफ सुथरा यदि आपके एग्जाम में आप प्रश्नों को हल करते हैं तो आपको सत्तर में सत्तर एग्जामिनर खुश होकर देगा, ठीक है। यदि साफ सुथरा लिखते हैं, ज़्यादा काट पीट नहीं करते हैं और सवालों को अच्छे से लगाते हैं तो आपको एग्जामिनर एक भी नंबर आपसे नहीं काटेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए इसी प्रकार के आपको सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम मैथ के आपको डेली वीडियो अपलोड करते रहेंगे, उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।